Hello students, welcome to genius ias। स्वागत है आपका general science MCQ series biology में। हम फिर से हाजिर हैं एक नए टॉपिक के साथ जिसका नाम है डाइजेशन एंड एक्सक्रीशन। तो डाइजेशन क्या होता है, यानी डाइजेस्टिव सिस्टम के द्वारा जब हम मैक्रोमोलिक्यूल्स को तोड़ के, और वो मैक्रोमोलिक्यूल कौन से होते हैं आपके ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस होते हैं जो हमें किसी न किसी लिविंग बीइंग से मिलते हैं, ठीक है। उन मैक्रोमोलिक्यूल्स को हम किस में कन्वर्ट कर देते हैं, सिंपलेस्ट इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं डाइजेशन, ठीक है। अब डाइजेशन के दौरान जो वेस्ट जनरेट हुआ है बॉडी के अंदर, उस वेस्ट को शरीर से बाहर निकालने की जो प्रोसेस होगी वो क्या होगी, एक्सक्रीशन। क्लियर। तो इनसे रिलेटेड जो भी एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं या ऑलरेडी पूछे गए हैं, उनके साथ हम अपने टॉपिक को लेकर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या है फर्स्ट क्वेश्चन आपका, Cellulose and starch both are made up of. Cellulose और स्टार्च क्या है? सेलुलोज और स्टार्च जो है क्या है, पॉलीसेकेराइड्स हैं, ठीक है। क्या है, पॉलीसेकेराइड। पॉली मींस मैनी और सेकेराइड मतलब शुगर मॉलिक्यूल, ठीक है, जिसमें 2 से लेकर 10 या 10 से लेकर 1000 कितने भी ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, 1000 से भी ज्यादा। तो सेलुलोज और स्टार्च क्या है, दो पॉलीसेकेराइड्स हैं जिनका बेसिक कंपोनेंट क्या है, मतलब किससे बनते हैं, ये बनते हैं ग्लूकोज से। किससे, ग्लूकोज से। तो आंसर होगा आपका ग्लूकोज। क्लियर। देन फ्रुक्टोज किसके अंदर यूज होता है, जो हम सुक्रोज लेते हैं, जो टेबल शुगर है हमारी चीनी, वो बनती है आपके ग्लूकोज प्लस फ्रुक्टोज से, ठीक है। दूसरा फ्रुक्टोज को बोलते हैं हम फ्रूट शुगर, और जो हनी है यानी शहद है उसके अंदर मेन कंपोनेंट क्या होता है आपका, फ्रुक्टोज। क्लियर है। देन ग्लैक्टोज की अगर बात करें तो ग्लैक्टोज प्लस ग्लूकोज दोनों मिलके क्या बनाते हैं, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज। ये हम एवरीडे लाइफ की बात कर रहे हैं, इन, आपको इनका स्ट्रक्चर जानने की जरूरत नहीं है। ग्लूकोज और गैलेक्टोज दोनों मिलके बनाते हैं लैक्टोज, और लैक्टोज क्या है हमारी मिल्क शुगर, यानी दूध में मिठास किसकी वजह से होता है, ये होता है आपका लैक्टोज की वजह से, ठीक है। और जैसे ही आप बैक्टीरिया को इसके अंदर ऐड करते हो लैक्टोबैसिलस को, वो क्या करते हैं, लैक्टोज को कन्वर्ट कर देता है लैक्टिक एसिड में, ठीक है। तभी आपका दूध किसमें बदल जाता है, दही में। क्लियर।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The process by which blood is purified in human body, यानी वो प्रोसेस जिसमें बॉडी के अंदर ब्लड को प्यूरिफाई किया जाता है। प्यूरिफाई का मतलब ये है कि उसके अंदर जितने भी वेस्ट हैं उनको फिल्टर कर दिया जाता है। तो फिल्ट्रेशन कहाँ होता है? किडनी में। तो क्या होगा अब किडनी के अंदर क्या होता है? डायलिसिस। तो डायलिसिस क्या है? यानी जितने भी नाइट्रोजनस वेस्ट हैं या जो भी वेस्ट जनरेट हुए हैं बॉडी के अंदर, उनको क्या करना? ब्लड से अलग करना। कब? When our kidney is not functioning, तो ये होती है आर्टिफिशियल किडनी, तो उसे हम बोलेंगे डायलिसिस। क्या है डायलिसिस? यानी process by which blood is purified. और कैसे प्यूरिफाई करोगे? Excrete out the waste generated in body या ब्लड, ठीक है। दूसरा हम कह सकते हैं फ्रॉम ब्लड भी कह सकते हैं, from blood. Clear? Then haemolysis क्या होता है? हीमोलाइसिस होता है रप्चर ऑफ या फिर डिस्ट्रक्शन ऑफ किसका? आरबीसी का। रप्चर और destruction of RBC is known as haemolysis. Paralysis क्या होता है? क-, किसी भी ऑर्गन का, ठीक है, क्या करना, उसके अंदर मूवमेंट अगर लॉस हो जाए, एबिलिटी टू मूव लॉस हो, तो उसे हम क्या बोलेंगे? Paralysis. So loss of ability to move किसकी? सम और ऑल बॉडी पार्ट्स, तो उसे हम बोलेंगे पैरालिसिस। ठीक है। ऑस्मोसिस क्या है? Transport of solvents through a semi permeable membrane. देखो हमेशा हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जो मूवमेंट होता है किसका, लिक्विड सब्सटेंसेस का या सोलवेंट्स का, तो वो क्या होंगे, वो होता है डिफ्यूजन। अगर हम उसमें मेम्ब्रेन यूज ना करें, अगर हमने मेम्ब्रेन लगा दी तो मेम्ब्रेन के थ्रू क्या होगा, कुछ सिलेक्टेड आइटम ही एक साइड से दूसरी साइड जा पाएँगे, ठीक है, तो वो हो जाएगी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू क्या होगा, ऑस्मोसिस। जैसे कि हमारी जो मेम्ब्रेन है यानी जो स्किन है वो क्या है, सेमी परमिएबल इन नेचर। तो मेम्ब्रेन की तीन नेचर होती हैं, परमिएबल, सेमी परमिएबल और इम्परमिएबल।
इम्परमेबल वो नेचर होते हैं, यानी वो membrane which do not allow anything to pass through it, जो अपने में से किसी भी चीज को पास नहीं होने देगी, तो वो क्या होगा? इम्परमेबल नेचर, ठीक है। देन सेमी परमेबल मतलब सिलेक्टिव थिंग्स को, और परमेबल मतलब all things can pass through it easily, ठीक है। चलिए, in human body most of digestive process, body के अंदर जो डाइजेशन होता है वो कहाँ होता है? देखो डाइजेशन की कंप्लीटली अच्छे से समझने के लिए कि कैसे प्रोसेस होगी, कहाँ पे किसका ब्रेकडाउन होगा, कौन सी सेल कौन से एंजाइम रिलीज कर, कौन सा बॉडी पार्ट कौन से एंजाइम रिलीज कर रहा है, ठीक है। तो इसके लिए आप हमारी एक दूसरी वीडियो देख सकते हैं आई बटन पे क्लिक करके। क्लियर? चलिए, सो डाइजेस्टिव जो है सबसे ज्यादा कहाँ पे होता है? डाइजेशन होगा हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, क्योंकि इसके अंदर किसका होता है? प्रोटीन्स, फैट्स, कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है, सभी का डाइजेशन होता है। क्लियर? देन अगर हम बात करें माउथ में, माउथ के अंदर क्या होता है? सलाइवा। तो सलाइवा के अंदर सिर्फ किसका डाइजेशन होगा? यहाँ पे होगा सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स का, यानी जो आपके लार्ज कार्बोहाइड्रेट जैसे कि पॉलीसैकेराइड्स हैं, जैसे हमने पढ़ा था अभी स्टार्च, स्टार्च का ब्रेकडाउन हो जाएगा। देन अगर हम बात करें स्टमक की, तो स्टमक के अंदर होगा प्रोटीन का डाइजेशन, ठीक है। यहाँ पे प्रोटीन पेप्टोन्स में होंगे और पेप्टोन्स अमीनो एसिड में स्मॉल इंटेस्टाइन में होंगे। तो यानी जो फर्दर ब्रेकडाउन है प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट का वो कहाँ हो रहा है आपका? स्मॉल इंटेस्टाइन में। और फैट्स का डाइजेशन सिर्फ और सिर्फ स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। क्लियर है? तो स्टमक में किसका होगा? प्रोटीन का। और पेनक्रियाज जो है क्या करते हैं यहाँ पे, पेनक्रियाज के अंदर देखो चार टाइप की सेल्स हैं जिसे हम बोलते हैं आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, ठीक है, क्या बोलते हैं? आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। तो क्या है ये आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस? ये लैंगरहैंस साइंटिस्ट का नाम है, इन्होंने चार टाइप की सेल बताई थी पेनक्रियाज के अंदर। तो क्या करती हैं ये? होती है अल्फा, बीटा, गामा और डेल्टा, ठीक है। तो मेन जो रोल है प्ले करता है वो अल्फा और बीटा। अल्फा सेल्स रिलीज करती हैं कौन सा हार्मोन? ग्लूकागोन, जो क्या करता है, जब आप फास्ट रखते हैं तो उस टाइम जो ऑलरेडी आपकी बॉडी के अंदर ग्लाइकोजन स्टोर है उसे वापस ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है, ग्लाइकोजन टू ग्लूकोज।
ठीक है। देन बीटा सेल्स क्या रिलीज करती हैं? इंसुलिन। ये क्या करता है? ये इसका वापस उल्टा कर देगा, यानी ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करेगा। डेल्ट, डेल्टा सेल्स, लैम, गामा और डेल्टा, ठीक है। तो गामा सेल्स क्या करती हैं? इनके अंदर होते हैं पेप्टाइड हार्मोन्स, मतलब जो प्रोटीन के डाइजेशन में हेल्प करेंगे। और डेल्टा मतलब एस की तरह दिख रहा है आपको, तो ये होगा सोमैटोस्टेटिन। सोमैटोस्टेटिन हार्मोन क्या करता है? बाकी जो अल्फा बीटा गामा डेल्टा है उनके फंक्शन को रेगुलेट करेगा, ठीक है। देन लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होता है? वाटर एब्जॉर्प्शन, ठीक है। क्या होता है? वाटर का एब्जॉर्प्शन। चलिए नेक्स्ट क्या है? Saliva helps in digestion of, अभी पढ़ा था हमने सलाइवा किसका डाइजेशन करता है? स्टार्च का। सलाइवा में कौन सा एंजाइम प्रेजेंट होता है? सलाइवरी अमाइलेज, ठीक है। फाइबर्स या डाइटरी फाइबर्स क्या ये जो है बॉडी के अंदर डाइजेस्ट नहीं होते, क्योंकि इनको डाइजेस्ट करने के लिए जो सेलुलेज एंजाइम है वो क्या होता है, हमारी बॉडी में एब्सेंट होता है, ठीक है। फैट को डाइजेस्ट कौन करता है? लाइपेज। और प्रोटीन्स को कौन डाइजेस्ट करता है? पेप्सिन, ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, ठीक है। ये सारे क्या करते हैं? प्रोटीन का डाइजेस्ट। ये होता है आपका स्टमक में और ये होते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्या है? Which of the following is correct? इनमें से कौन सा करेक्ट है? All the blood in the body is absorbed through kidney. Kidney जो है ब्लड का कभी एब्जॉर्प्शन नहीं करती, क्या करती है? उसको प्यूरिफाई करती है, मतलब उसमें से जो नाइट्रोजनस वेस्ट है उनको एक्सक्रीट करती है। All the blood in the body passes through kidney. क्या सारा का सारा ब्लड किडनी के थ्रू पास आउट होके जाता है? नहीं। All the blood in the body is filtered through the kidneys. जो बॉडी के अंदर फिल्टर हो, ब्लड जो फिल्टर होगा वो कहाँ पे होगा? किडनी के अंदर। तो मतलब क्या होगा? प्यूरिफिकेशन या फिल्ट्रेशन किसमें होगा? किडनी के अंदर। और किडनी के अंदर जो फिल्ट्रेशन है उसे हम बोलते हैं ग्लोमेरुलर, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन। ये जो है इसका एक पार्ट है जो आप हमारे एक्सक्रीटरी सिस्टम के वीडियो में देख सकते हैं। क्लियर?
Dialysis is related to dialysis हमने अभी किया था क्या, आर्टिफिशियल किडनी। जब हमारी किडनी फंक्शन नहीं करती तो उस टाइम क्या होता है, जो नाइट्रोजनस वेस्ट बॉडी से बाहर निकालने हैं तो हम किसके थ्रू निकालते हैं, डायलिसिस के लिए। सो ये रिलेटेड है किडनी से। Clear? But where is urea separated from blood? Blood के अंदर जो यूरिया प्रेजेंट होगा, यानी जो प्रोटीनेसियस सब्सटेंस है उनसे यूरिया क्रिएट होगा, अमोनिया के, अमोनिया को कन्वर्ट करेगा यूरिया में कौन, लीवर। तो उस यूरिया को ब्लड से अलग कौन करेगा, हमारी किडनी। ठीक है, क्या करती है, नाइट्रोजनस वेस्ट को फिल्टर कर देती है, किससे, ब्लड से। The kidneys in human beings are a part of system four. Kidney किसका पार्ट है, मतलब एक्सक्रिएट कर रही है किसको, जो हार्मफुल सब्सटेंसेस या लेस हार्मफुल सब्सटेंसेस उनको बॉडी से बाहर निकाल रही है। ठीक है, तो किसमें हेल्प करेगी, एक्सक्रिएशन के अंदर। बॉडी के अंदर जितना भी ट्रांसपोर्ट होता है, चाहे वो फूड पार्टिकल्स का हो या कोई भी, तो वो किसके थ्रू होता है, ट्रांसपोर्टेशन। लेकिन उसके लिए एक अलग टर्म है जो ब्लड के अंदर मिक्स होके जाते हैं न्यूट्रिएंट, उसे हम बोलते हैं एसिमिलेशन। ठीक है, सो जो डाइजेशन की प्रोसेस है उसमें कौन कौन से स्टेप होंगे, मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम में सबसे पहले हम क्या करते हैं, लेते हैं, इनटेक करते हैं। ठीक है, तो इंजेशन, देन उसके बाद डाइजेशन, वो टूटेंगे। ठीक है, उसके बाद क्या होगा, एसिमिलेशन, देन एक्सक्रिएशन और इजेशन। ठीक है, पहले हम लेंगे, फिर उसको डाइजेस्ट करेंगे, फिर जो यूजफुल है उसे पूरी बॉडी के अंदर सप्लाई कर देंगे, जो नाइट्रोजनस वेस्ट है उसे एक्सक्रिएट करेंगे बॉडी से, और जो सॉलिड फूड पार्टिकल मतलब जो अनडाइजेस्टेड फूड है उसे बॉडी से बाहर कैसे निकालेंगे, इजेशन के through. Clear? Urea is, urea क्या है, यूरिया एक नाइट्रोजनस कंपाउंड है जो सबसे पहले लैब के अंदर प्रिपेयर किया गया था। तो फर्स्ट आर्टिफिशियली या सिंथेटिक कह सकते हो प्रिपेयर्ड ऑर्गेनिक कंपाउंड। ठीक है, फॉर्मूला क्या होता है, N H two C O N H two. ये यूरिया का फॉर्मूला है, कभी कभी पूछ लेते हैं। So nitrogen containing organic compound. Clear? Then the average blood flow through kidneys per minute. जो किडनीज हैं उनसे पर मिनट कितना ब्लड फ्लो होता है?
कितना होगा? 1200 क्यूबिक सेंटीमीटर। कितना हो रहा है? 1200 क्यूबिक सेंटीमीटर, इतना ब्लड फ्लो हो रहा है। और जो हम यूरिन फिर एक्सक्रिएट आउट करेंगे वो कितना होता है? 1.8 टू 2 लीटर पर डे। ठीक है, यहाँ पे लीटर की बात हो रही है, यहाँ पे क्यूबिक सेंटीमीटर। ठीक है, कुछ जो देखो हम इतना सारा फिल्टर करते हैं लेकिन उसमें से कुछ सब्सटेंस ऐसे हैं जो वापस फिर से रीएब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं और फिर से किसी न किसी साइकिल में उनका यूज होता है। डायलाइजर क्या है? अब डायलाइजर क्या है? जो आर्टिफिशियल किडनी हमने ली है, है ना, उस सिस्टम को हम क्या बोलेंगे? प्रोसेस तो हो गई डायलिसिस, तो वो जो हमने बनाया है, जो इंस्ट्रूमेंट हमने तैयार किया वो क्या है? डायलाइजर। क्या करता है? Use for the work of kidney, मतलब जब हमारी किडनी काम नहीं कर रही तो उस टाइम जो यूज करेंगे हम आर्टिफिशियल किडनी, वो क्या है हमारा? Dialyser. So when kidneys fail to function there is accumulation of, अगर हमारी किडनी काम करना बंद कर दे तो किस चीज का एक्यूमुलेशन हो जाएगा? जितने भी नाइट्रोजनस वेस्ट क्रिएट हुए किससे, प्रोटीन या अमीनो एसिड के ब्रेकडाउन से, ठीक है, तो वो कहाँ होंगे? वो ब्लड के अंदर क्या हो जाएंगे? इकट्ठे हो जाएंगे। So nitrogenous waste product in the blood. Clear? Sugar कब एक्यूमुलेट होगी? जब हमारी पेनक्रियाज काम करना बंद कर दे, मतलब जब इंसुलिन रिलीज ना हो, ठीक है। फैट्स जब हमारे गोल ब्लैडर काम करना बंद कर दे या फिर लीवर। क्यों? क्योंकि लीवर क्या सिक्रेट करता है? Bile juice, secretes bile juice, और फिर ये बाइल जूस स्टोर होता है कहाँ पे? गोल ब्लैडर में। अगर गोल ब्लैडर के अंदर स्टोन हो जाए तो इसकी स्टोरेज नहीं हो पाती, और बाइल जूस के अंदर जो पिगमेंट्स हैं वो फैट के इमल्सिफिकेशन में हेल्प करते हैं, मतलब लार्ज फैट मॉलिक्यूल के ब्रेकडाउन में हेल्प करेंगे, ठीक है। देन प्रोटीन जो है हमारी अगर इंटेस्टाइन में या फिर स्टमक के अंदर एचसीएल वगैरह रिलीज ना हो तो प्रोटीन क्या हो जाएंगे? डिपॉजिट हो जाएंगे। Which of the following is not a normal function of human kidney? Human kidney का नॉर्मल फंक्शन नहीं है। Regulation of water level in blood बिल्कुल सही है। कौन हेल्प करता है इसमें? एडीएच, एंटी डायूरेटिक हार्मोन, जिसको हम बोलते हैं वैसोप्रेसिन हार्मोन, ठीक है। दूसरा regulation of sugar level in blood कौन करता है? इंसुलिन। और इंसुलिन को कौन सिक्रेट करता है? Beta cells of pancreas.
तो इसलिए क्या होगा, ये किडनी का फंक्शन नहीं है। फिल्टर आउट यूरिया बिल्कुल सही है। Secretion of several hormone like angiotensin, angiotensin 1, then angiotensin 2, और कौन से करते हैं, रेनिन, ठीक है। रेनिन दो हैं, एक रेनिन होता है कहाँ पे, वो रिलीज होता है हमारे स्टमक के अंदर, जो क्या करता है, जो सिर्फ मिल्क को फीड करते हैं ना, तो उनको जैसे छोटे बच्चे हैं वो सिर्फ दूध पीते हैं माँ का, है ना, तो उसमें डाइजेशन के लिए कौन हेल्प करता है, रेनिन। क्लियर? तो आंसर क्या होगा, not a function of kidney. तो क्या है, regulation of sugar level in blood. The major chemical compound found in human kidney stone, क्यों जो किडनी के अंदर स्टोन बनते हैं वो किससे बनते हैं, वो बनते हैं कैल्शियम ऑक्सलेट से। तो आंसर क्या होगा आपका, कैल्शियम ऑक्सलेट। अगर बाकी का फॉर्मूला पूछें, ये हो गया C H N H two C O N H two, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ओ थ्री, जो वाटर के अंदर क्या होते हैं, हार्डनेस होती है उसकी वजह से। Calcium sulphate C A S O four, calcium sulphate से हम जिप्सम वगैरह बनाते हैं। The stones present in gall bladder affect the digestion of, अभी क्या था हमने कि जो गॉल ब्लैडर है उसमें अगर स्टोन हो, ठीक है, तो वो किसको अफेक्ट करेगा, वो हमारे फैट के डाइजेशन को अफेक्ट करेगा। क्यों? क्योंकि ये एक सिक्रेट करता है, मतलब स्टोर करता है बाइल जूस को, और बाइल जूस जब अच्छे से फंक-, उसके अंदर क्या होते हैं, कुछ पिगमेंट होते हैं बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन करके, तो वो क्या होंगे, अब उनकी फंक्शनिंग को अफेक्ट करेगा, क्योंकि वो किसमें हेल्प करते हैं, वो बाइल पिगमेंट हेल्प करेंगे किसमें, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स में। और इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स क्या है, large fat molecule into smaller one, ठीक है। देन एंजाइम क्या है, एंजाइम क्या होते हैं, एक टाइप के प्रोटीन हैं जो क्या करते हैं, जितनी भी बॉडी के अंदर रिएक्शन हो रही है उनको स्पीड अप कर देते हैं, तो इन्हें हम बोलेंगे बायोकैटलिस्ट। कैटलिस्ट क्या होते हैं, उत्प्रेरक, और इसे हम क्या बोलेंगे, जैव उत्प्रेरक, मतलब क्योंकि लिविंग बीइंग इन्हें खुद क्या कर रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो क्या है, बायोकैटलिस्ट। क्या होते हैं, एक टाइप के protein. So enzymes are basically क्या है, प्रोटीन्स है, ठीक है।
और बाकी सबकी digestion में हेल्प करते हैं। क्लियर? तो ये थे कुछ क्वेश्चंस किससे रिलेटेड, digestion एंड Excretion से। हम अपने टॉपिक को कंटिन्यू रखेंगे आने वाली वीडियो में। तो तब तक के लिए thank you, have a nice day, good luck for your exam. और हमारे साथ बने रहना, हमारी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना।